अगर कोई भी सरकार, कोई भी सरकार मेरे जंता के साथ वादा खिलाफी करे, कोई भी सरकार मेरे जंता के साथ अन्याए करे, कोई भी सरकार सपना दिखाकर साकार करने के बजाए, अपने पॉकेट को भरे, वादा खिलाफी करने वाली कोई भी सरकार हो उनको धूल चटा दूगा जब भी जनता के साथ छल कपट हुआ तो मेरा परिवार हमेशा से ही जनता के साथ खड़ा रहा मेरी आजी विजयराज्यसिंध्या ने डीपी मिश्वरा को भी धूल चटाई थी उनका पोता आप लोगों के सामने खड़ा है और जब भी कोई आपके साथ छल करेगा तो आपका ढ़ाल और तलवाल जोति रादित्य सिंध्या बनेगा ये जो वाक्या आप सुन रहे हैं ये किसी और का नहीं बलकि केंद्रिय मंत्री जोति रादित्य सिंध्या का है मद्यप्रदेश के शिवपुरी में विकास सियात्रा के दौरान केंद्रिय मंत्री जोते रादित्य सिंध्या ने एक बार फिर कॉंग्रिस पर जम कर निशाना साधा और अपनी आमसभा के दौरान उन्होंने कहा कि जो भी सरकार वादा खिलाफी करेगी तो आपका ये जनसेवक उसको धूल चटा देगा इसके अलावा उन्होंने आगे कहा कि उनको राजनीती से कोई मोमाया नहीं सिंध्या परिवार ने हमेशा जनसेवा की है और जनसेवा के लिए हमेशा ततपर रहा है कुछ नया होगा कुछ अच्छा होगा पर क्या हुआ वल्लब भवन को ब्रश्काचार का अड़्डा बना दिया उन्हों को निशेशा रेत माफिया और खदान माफिया पूरे प्रदेश में लागू कर दिया और रोज गिंती होती थी खाते में पैसे की दिए मैं उस परिवार का वन्शज हूँ जिस आजी अम्मा ने जब डीपी मिश्रा ने ललका रहा था तो डीपी मिश्रा की सरकार को भूल चटा रहा था राज नीती के साथ मेरे भाई और बेनों मेरा कोई मो नहीं संध्या परिवार अगर आगे आता है एक पुरानी परंबरा एक पुरानी प्रथा एक संकल्प के साथ जो आज नहीं एक पीडी पुरानी नहीं दो पीडी पुरानी नहीं लेकिन 15-16 पीडी पुरानी उस महाज जी सिंद्या के हम वंशज हैं जिन महाज जी महाराज ने शत्रपती शिवाजी महाराज की हिंद्वी स्वराज की सपना को पूरा किया और 1781 में दिल्ली के किले पर हिंद्वी स्वराज का जणना गा लगा का मैंने बीजेपी की सरकार बनाने में अपना जी जान लगा है क्योंकि जिस सरकार को हमने बनाई थी जिस आशा के साथ जिस अभिलाशा के साथ अगर 18 महीने में अपना रंग बता दिया जो कहा था मन्ज से कि अगर 15 दिन में किसानों का रिण माफ नहीं होगा तो हम मुख्यमंतरी बदल देंगे जब किसानों का रिण माफ नहीं हुआ जब लोगों के साथ भरष्टा चार हुआ जब लोगों के साथ वादा खिलापी हुई और मैदान में कोई आए ना आए लेकिन सिंध्या परिवार का मुख्या आगया मैदान आपको बता दे जोतिरादित्य सिंध्या ने शिवपूरी के लोकवासा में लोगों को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने कॉंग्रेस पर खोब तंज कसा और कहा कि जो भी सरकार सपने को साकार करने के बजाए अपनी जेव को भरेगी तो ये आपका जन सेवक उनको धूल चटा देगा जोतिरादित्य सिंध्या ने पूर प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपई को भी याद किया और जनता से कहा कि जैसे अटल बिहारी वाजपई कहते थे या तो आर या तो पार वही मैं करूँगा हम भावनात्मक लोग हैं हम पद के भूके नहीं पर कोई अपमान करे मेरी जनता का तो मैं जमीन पर आ गया मैंने कहा जैसे वाजपई जी कहते थे ना या तो आर या तो आर या बोलो मेरे साथ अपने संबोधन के दोरान सिंध्या ने मोधी सरकार की जमकरतारीश की और कहा कि डबल इंजन की सरकार मात्री शक्ति और नौजवानों की सरकार है ये विकास यात्रा कोई राजनीती क्यात्रा नहीं है बलकि ये भारत देश और एंपी को विश्व पटल पर अग्रसित करने का संकल्प है साथी साथ कहा कि सिंध्या परिवार जन सेवा की संकल्प खाई है राजनीती बस एक माध्यम है